yummy और टेस्टी रेसिपीज़ के लिए लाल रंग के सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कीजिए, ये बिल्कुल फ्री है। और bell icon को भी ज़रूर प्रेस कीजिए हमारी आगे आने वाली सभी रेसिपीज़ की जानकारी के लिए।
Hello friends, welcome to my channel yummy food kitchen. आज हम अपने kitchen में बनाएंगे Protein Powder. इस Protein Powder को बच्चे, यंगस्टर और बड़े सभी ले सकते हैं क्योंकि इसमें सभी न्यूट्रिशंस वैल्यूज़ हैं। आजकल कोविड नाइन्टीन बहुत ज़्यादा फैला हुआ है, तो इसके अंदर ये एक इम्यूनिटी बूस्टर का भी काम करेगा और जिमिंग करने वालों के लिए तो बहुत ही ज़्यादा बेस्ट है। तो चलिए हम Protein Powder बनाना शुरू करते हैं। इस पाउडर को बनाने के लिए आप चीज़ों के रेशियो का ध्यान बिल्कुल अच्छे से रखिएगा। जो जो चीज़ मैंने 50 ग्राम्स ली है वो आप 50 ग्राम ही लीजिएगा और जो मैंने 25 ग्राम लिए हैं वो 25 ग्राम लीजिएगा। अगर आपको ज़्यादा पाउडर बनाना है तो आप इसी रेशियो के हिसाब से उनको डबल कर दीजिएगा। मतलब जो 50 ग्राम्स ली हैं उसे आप 100 ग्राम कर सकते हैं और जो 25 ली है उन्हें आप 50 ग्राम कर सकते हैं। तो रेशियो आपको ऐसे ही रखना है, उसके अंदर आपको कोई चेंजेस नहीं करने हैं। इस वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखिएगा, मैं आपको ये बताऊंगी कि इसको कैसे और कितनी मात्रा में लेना है। हम सभी चीज़ों को ड्राई रोस्ट करेंगे। ये सोयाबीन लिया है, इसे हम ड्राई रोस्ट करेंगे क्योंकि हम ये vegetarian protein powder बना रहे हैं और इसके अंदर रिच क्वालिटी विटामिन होता है, तो हम सोयाबीन का यूज़ कर रहे हैं। ये रोस्ट हो चुके हैं, अब हम इन्हें निकाल लेंगे। इन्हें हम एक फ्यू सेकंड के लिए ही रोस्ट करना है, बहुत ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है। अब हम पंपकिन सीड रोस्ट करेंगे। पंपकिन सीड्स के अंदर ओमेगा थ्री और जिंक बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है, तो ये हमारे लिए बहुत ही अच्छा रहता है और विटामिन्स तो सभी में होता ही है। ये भी रोस्ट हो चुके हैं, अब हम इसे भी निकाल लेंगे। इन सभी को हमें ड्राई रोस्ट ज़रूर करना है। अब हम बादाम रोस्ट करेंगे। बादाम के अंदर प्रोटीन और विटामिन ई होता है, ये तो आप सभी जानते ही हैं, तो इन्हें भी हम ड्राई रोस्ट कर लेंगे। ये भी ड्राई रोस्ट हो चुके हैं, अब हम इन्हें भी निकाल लेंगे। हमें सभी चीज़ों को अलग-अलग रोस्ट करना है क्योंकि सभी का टाइमिंग अलग होता है, इसलिए एक साथ रोस्ट नहीं करना। अब हम इसके अंदर अखरोट रोस्ट करेंगे। अखरोट के अंदर ओमेगा थ्री होता है जो हमारे ब्रेन के लिए बहुत ही अच्छा होता है। तो सभी की अपनी अपनी क्वालिटीज़ हैं, तो आप इन सब चीज़ों का यूज़ करके एक अच्छा Protein Powder बना सकते हैं। ये रोस्ट हो चुके हैं, इन्हें भी उतार लेंगे।
अब हम ये चिया सीड लिए हैं, इन्हें रोस्ट करेंगे। ये एक सुपर food है, इसके अंदर प्रोटीन अधिक मात्रा में होता है, फाइबर भी होता है। फाइबर हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। अगर फाइबर नहीं होगा तो हम कोई भी चीज़ अच्छे से डाइजेस्ट नहीं कर पाएंगे। ये भी रोस्ट हो चुका है, इसे भी निकाल लेंगे। अब हम इसके अंदर ओट्स रोस्ट करेंगे। ओट्स हमें प्लेन ही लेना है, कोई मसाला ओट्स नहीं लेना है। ये भी रोस्ट हो चुके हैं, इन्हें भी निकाल लेंगे। अब हम इसके अंदर फ्लैक्स सीड डालेंगे। फ्लैक्स सीड के अंदर भी बहुत मात्रा के अंदर फाइबर होता है, जो सभी के लिए बहुत अच्छा होता है। इसे भी हम रोस्ट कर लेंगे। हमें सभी चीज़ों को फ्यू सेकंड्स के लिए ही रोस्ट करना है, बहुत अधिक रोस्ट नहीं करना है। आप देख सकते हैं पॉपअप होने लगे हैं, इसका मतलब ये रोस्ट हो चुके हैं। अब हम इन्हें भी निकाल लेंगे। रोस्ट करने से किसी भी चीज़ के अंदर मॉइस्चर नहीं रहेगा और हमारा Protein Powder काफ़ी दिन तक चलेगा। अब हम इसके अंदर मखाना डालेंगे। मखाना के अंदर बहुत ज़्यादा मात्रा के अंदर कैल्शियम होता है, जो हमारी हड्डियों के लिए बहुत ज़्यादा सही होता है। ये रोस्ट हो चुकी हैं, नहीं ये हम इस तरह तोड़ कर देखेंगे तो हमें पता लग जाए। आप देख सकते हैं अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं, इन्हें भी हम निकाल लेंगे और इन सबको हम अच्छे से ठंडा करेंगे। अब हमने ये मूंगफली ली है, मूंगफली को हम अच्छे से रोस्ट करेंगे। अगर आप मूंगफली नहीं लेना चाहते तो इसकी जगह आप भुना हुआ चना भी ले सकते हैं। भुनने के बाद हम इसका छिलका उतार लेंगे। मैंने सभी चीज़ों को रोस्ट कर लिया है। अब हम इन्हें एक एक करके पीसेंगे। सबसे पहले हम सोयाबीन पीसेंगे। सोयाबीन को पीसने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, इसलिए हम सबसे पहले इसे पीस लेंगे। आप देख सकते हैं एक फाइन पाउडर बन चुका है, इसे हम एक बाउल में निकाल लेंगे। इसी तरह हम और चीज़ों को भी ग्राइंड कर लेंगे। पंपकिन सीड, फ्लैक्स सीड और चिया सीड को हम एक साथ डालकर ग्राइंड कर सकते हैं। ये तीनों चीज़ें भी पाउडर फॉर्म में आ चुकी हैं, इन्हें भी हम एक बाउल में निकाल लेंगे। अब हम इसमें आलमंड्स डालेंगे, वॉलनट्स डालेंगे और पीनट्स डालेंगे। इनको हमें रुक रुक कर मशीन चलानी है, क्योंकि अगर हम इन्हें लगातार चलाते हुए ग्राइंड करेंगे तो इनका ऑयल रिलीज हो जाएगा, जो कि पाउडर नहीं बन पाएगा। इसीलिए आपको इन्हें रुक रुक कर मिक्सी चलानी है ताकि ये अच्छे से पाउडर बनकर तैयार हो। आप देख सकती हैं पाउडर बनकर तैयार है। अब हम इसके अंदर मखाना पीस लेंगे। ये भी पाउडर फॉर्म में आ चुका है। अब हम इस, इन सबको छान लेंगे।
जो मोटा थोड़ा बहुत बचेगा उसे हम फिर से ग्राइंड कर लेंगे और छान के इसमें मिला लेंगे। सभी चीज़ों को मैंने अच्छे से ग्राइंड कर लिया था और अब इन्हें छान लेंगे। अब जो ये मोटा बचा है इसे भी हम फिर से पीस लेंगे और छान लेंगे। मैंने बाकी बचा हुआ सामान को भी पीस कर उसमें छान लिया है। अब हम इसके अंदर अश्वगंधा मिलाएंगे। अश्वगंधा हमारी मेमोरी के लिए और हमारी आंखों के लिए बहुत ही अच्छा होता है, तो आप ये ज़रूर डालिएगा। मिल्क पाउडर डालेंगे। 100 ग्राम मिल्क के अंदर 25 ग्राम प्रोटीन होता है, तो ये भी बहुत अच्छा रहता है और इससे हमारे Protein Powder का टेस्ट भी अच्छा बनता है, तो आप इसे ज़रूर डालिएगा। सबको अच्छे से मिक्स करने के बाद हम एक बाउल में थोड़ा अलग कर लेंगे ताकि हम इसका बच्चों के लिए चॉकलेट फ्लेवर बना सकें। उसके लिए मैंने ये कोको पाउडर लिया है, इसे हम इस Protein Powder के अंदर मिक्स कर लेंगे। ये बच्चों को बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा। हमारा ये चॉकलेटी Protein Powder बनकर तैयार है। इसे आप बच्चों को दीजिए, ये बहुत ही शौक से उसको पी लेंगे। Protein Powder को आप आटे के अंदर डालकर भी गूंद सकते हैं, सैलेड के ऊपर डालकर भी खा सकते हैं। और इसे हम गर्म दूध के साथ सुबह 2 चम्मच सुबह और 2 चम्मच शाम को लेंगे तो ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा। इसको लेने के बाद हमें जल्दी से भूख नहीं लगेगी। बच्चों को आप जो 10 साल से कम उम्र के बच्चे हैं उनको आप 1 चम्मच दीजिएगा और टीनेजर्स को आप 2 चम्मच सुबह और 2 चम्मच रात को दीजिए गर्म दूध के साथ। ये बहुत ही बढ़िया रहता है। वैसे आप इसे पानी के साथ भी ले सकते हैं, लेकिन ज़्यादा बेनिफिट इसके गर्म दूध के साथ है, तो आप इसे गर्म दूध के साथ ही लीजिएगा। लेकिन अगर किसी को डाइजेस्ट में प्रॉब्लम है या कोई हेल्थ इश्यू है तो आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करके लीजिएगा, तो आपको ये बहुत ही बढ़िया रिजल्ट देगा।
इस पाउडर को आप एक एयर टाइट कंटेनर में भरकर 10 से 15 दिन तक यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि हमने सभी चीज़ों को रोस्ट किया है, इसलिए जल्दी ख़राब नहीं होंगी।
तो हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए take care and bye bye.